नमस्कार दोस्तों, मैं MANISH MITRA Samarpan soft skills की तरफ से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है। आज की वीडियो भारत के उन नौजवानों के लिए है जो अपने लिए कुछ करना चाहते हैं, समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं और भारत देश के लिए कुछ करना चाहते हैं। तो आज की वीडियो का जो मेरा शीर्षक है, टॉपिक है, वो है उद्यमशीलता की मानसिकता, ENTREPRENEURIAL MINDSET। आप एंटरप्रेन्योर कैसे बन सकते हैं या क्या आप में गुण हैं वाकई में बन सकते हैं, वो तो मैं आपसे अभी डिस्कशन करूंगा ही करूंगा। लेकिन साथ में ये बात बहुत ख़ास है कि आज की युवा पीढ़ी में ऊर्जा बहुत है। आज की युवा पीढ़ी कुछ अलग करके कर, अलग दिखा के कुछ करना चाहती है, इसमें कोई भी दोहराए वाली बात नहीं। और साथ-साथ आपके पास अवसर की भी कोई कमी नहीं है, अपॉर्चुनिटीज़ की कोई कमी नहीं है। आज भारत देश जिस गति से आगे बढ़ रहा है तो युवा अवस्था को सामने आना चाहिए और एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ बढ़ना चाहिए। मैं ऐसा सोचता हूँ क्योंकि मैं एक ऐसी चीज़ मानता हूँ जो मैं ऐसा सोचता हूँ, अगर ये वाकई में है और ये आपके अंदर होनी चाहिए। Be the best at one thing in your life and be known for that. कुछ अपनी छाप छोड़ के जाइए, ऐसी छाप छोड़ के जाइए कि मज़ा आ जाए बस। तो मैं वीडियो शुरू करता हूँ, जो कि पहली मेरी जो आ, आ, बातचीत है, जो पहली मेरी एक बातचीत है, जो है ENTREPRENEURIAL mindset is the understanding of one's strength and abilities to be curious, creative, adaptable and eager to take a novel approach. सारांश में मैं इस डेफिनेशन को बोलूँगा, जो कि एक समझ आने वाली बात हो जाएगी कि एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर एक मेंटल स्किल्स हैं और एक पर्सनल स्किल्स हैं। सीधी सी बात कर लेते हैं, यानी कि आपको अपनी स्ट्रेंथ को पहचानना है, आपकी स्ट्रेंथ और फिर एबिलिटीज़, स्ट्रेंथ, कोर स्ट्रेंथ्स को, जिसके लिए आप अग्रसर हैं और क्यूरियस हैं, यानी जिज्ञासा है। जिज्ञासा जिसमें भी वैसे होती है, मैंने अपनी वीडियो में बताया था पूर्व वीडियोस में, तो उतना ही वो क्रिएटिव होता है, नए थॉट्स को उत्पन्न करने वाला होता है। अडेप्टेबल का मतलब मैं आगे अभी पॉइंट्स में बताऊंगा। फ्लेक्सिबल अप्रोच आपकी होनी चाहिए, फ्लेक्सिबल अप्रोच होनी चाहिए ज़िंदगी की तरफ और प्रॉब्लम्स की तरफ भी, प्रॉब्लम्स की तरफ, क्योंकि बिजनेस में बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं। और एक eager to take a novel approach, यानी कि सीधी सी बात है, आपको एक प्रॉब्लम को एक नए तरीके से सोचना, इसका सॉल्यूशन क्या होगा। मैं तीन प्रश्न आपसे करने जा रहा हूँ, स्पेशली युवावस्था से, और वो यही है, ये यहाँ युवावस्था से, what do you, what do you want to be, क्या आप बनना चाहते हैं। Second, what are you passionate for, आपका पैशन, आपकी जो स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स है, सीधे से सिंपल शब्द तो यही है, वो किस तरफ है। मैं केवल अभी फ़िलहाल मैं बिजनेस की, एंटरप्रेन्योर्स की बात कर रहा हूँ, और ये अगर आप में है, अगर कुछ ऐसा गुण है, मैंने अभी पर्सनल उसमें ट्रेट्स और स्ट्रेंथ्स की बात करी थी, और what are your strengths and traits, अब मैं सीधी उसी पॉइंट पे आ रहा हूँ। आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपके ट्रेट यानी ट्रेट यानी गुण, जो आपकी स्ट्रेंथ के साथ जुड़ के बस आपको एक कोर स्ट्रेंथ बना देते हैं। तो ये तीन प्रश्न आप अपने आप से ज़रूर करिए, क्योंकि आपको इसमें अपनी विजन, जी हाँ, आपको अपनी विजन नज़र आ जाएगी। ये बहुत ही तीन क्वेश्चन अगर आप उत्तर दे देते हैं तो आपका विजन और मिशन स्टेटमेंट अपने आप बन जाएगा, जो कि एक ENTREPRENEUR स्टार्ट के लिए मेरे ख्याल से निहायत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट स्लाइड में है कि आप एक ENTREPRENEURIAL journey को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहला मेरी तरफ से है कि आपके पास एक राइट माइंडसेट होना चाहिए। देखिए ये बहुत ज़रूरी है। आप कितने पैशनेट हैं, बिल्कुल वो राइट माइंडसेट में आता है। और राइट माइंडसेट में ये भी एक बात आती है कि देखिए फेलियर्स एंटरप्रेन्योर्स या ENTREPRENEURIAL journey में स्वाभाविक हैं। अब उस फेलियर से डर जाना, पीछे हट जाना, तो फिर आप एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ नहीं बढ़ सकते, आपका ENTREPRENEURSHIP mindset नहीं है। तो फेलियर्स को हम एक स्टेपिंग समझेंगे, स्टेपिंग स्टोन है, मतलब एक हमने एक जिसे कहते हैं स्प्रिंग, मैंने पहले भी एक बताया था, एक स्प्रिंग बोर्ड की तरह एक काम करेगा। आपका फेलियर हुआ, आपने उस मिस्टेक से कुछ सीखा और आगे बढ़ जाइए। ये है राइट माइंडसेट ENTREPRENEURIAL journey के लिए। एक बात और आती है युवावस्था में, ठीक है, क्योंकि कई कहते हैं कि सोचते भी हैं, कहते भी हैं कि हमें उतना तजुर्बा नहीं है सर, हमें अभी उतना एक्सपीरियंस नहीं है। मेरे ख्याल से एक्सपीरियंस है, बाल जहाँ जहाँ पर एक्सपीरियंस की बात आती है वो बात बिल्कुल सही भी है। तो आप एक मेंटर ढूंढिए, एक गाइड ढूंढिए जो कि एक जैसे कहते हैं आपको प्रॉपरली गाइड कर सकता है और गाइडेंस के साथ साथ मोटिवेट कर सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक मेंटरशिप के अंदर क्या होनी चाहिए, जो मैं ऐसा सोचता हूँ, इस वीडियो के माध्यम से मैं प्रदर्शित कर देता हूँ कि एक मेंटर में एक मोटिवेशनल स्किल होना चाहिए जो दूसरे को मोटिवेट कर सके, उसके अपने जिसे कहते हैं जिज्ञासा उत्पन्न करते हुए साथ साथ उस फील्ड में उसको आगे प्रेरित कर दे, आगे बढ़ा दे। ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि उसी से कमिटमेंट आ जाती है। सीधी सी बात है, अगर आपके पास राइट मेंटर है आपकी कमिटमेंट बहुत हाई है। ये कुछ गुण मैंने बताए हैं ट्रेट्स ऑफ एन एंटरप्रेन्योर में जो होने चाहिए, होने चाहिए। इसके अलावा और भी बहुत कुछ हो सकता है। परसिवरेंस यानी कि हट्टीपन, लगातार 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 एक काम को करते रहना in spite of the many failures या सो मेनी फेलियर्स। फ्लेक्सिबिलिटी मैंने पहले अभी एक जिक्र किया जब इनिशियल मैंने वीडियो स्टार्ट करी थी। आपकी अप्रोच फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। आपके पास कुछ प्रॉब्लम आई, सॉल्व नहीं हो रही, अगर एक कुछ सॉल्यूशन को देते हैं तो दूसरे सॉल्यूशन पे आइए, कुछ आपकी फ्लेक्सिबिलिटी अप्रोच होनी चाहिए। High internal locus of control, देखिए ये बात ये जाती है कि आप जो भी एक्शन, जो भी मतलब अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं उसके लिए अकाउंटेबल भी खुद ही होंगे उस एक्शन के लिए, सीधी सी बात है। लर्निंग एंड आइटरेशन का मतलब ये है कि आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स, जी हाँ, प्रॉब्लम सॉल्विंग यानी लर्न करना है, सीखना है, ये प्रॉब्लम इस तरह से सॉल्व हुई, ओके मैंने सीखा और मैं आगे बढ़ा, रुकना नहीं है, ये बहुत ज़रूरी होता है। क्यूरियोसिटी मैं पहले बता चुका हूँ कि एक एंटरप्रेन्योर में जिज्ञासा होनी चाहिए, ज़रूरत से ज़्यादा वैसे होनी चाहिए, होनी चाहिए, तभी उसके अंदर एक क्रिएटिव टैलेंट उत्पन्न होगा। ऑप्टिमिज्म, हमेशा पॉजिटिव बने रहिए, अपने प्रति बने रहिए। इमोशनल टॉलरेंस भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेरे ख्याल से, जो ट्रेट्स में ही आता है, यानी कि आपको अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ बैलेंस करनी आनी चाहिए। हाई motivation ऑफ कोर्स मैंने बता दिया, आपके अंदर अगर ऊर्जा ज़्यादा है तो आपकी जो सक्सेस रेट है वो आपका बढ़ जाता है। टेक्निकल स्किल्स, आपकी फील्ड की जो टेक्निकलिटीज़ हैं वो आपको पता होनी चाहिए, वो गुण भी आपके अंदर होना चाहिए। एक गवर्निंग फॉर्मूला जो हम कहेंगे क्या होना चाहिए, stronger the intention the more likely the performance will be, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। आपकी इंटेंशन, आपका इंटेंट जितना स्ट्रॉन्ग है, यानी हंड्रेड परसेंट आप देते हैं तो आपकी परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट बहुत बढ़िया आने वाली है, सक्सेस बनने वाली है। कंक्लूजन क्या मैं बोलूँगा, conclusion higher level of entrepreneurship supports economic growth and innovation, इसमें कोई शक शुबा वाली बात नहीं है। हमारे भारत देश की प्रगति भी होगी ही होगी, होनी ही होनी है। अगर युवावस्था की बात समझ ले, इनोवेशन तो उनमें अपने आप आ भी रही है और आ भी जाएगी, इनोवेशन तो होनी चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल से युवावस्था में है। Entrepreneurship is a tool of job creation and wealth creation, कितना इंपॉर्टेंट है ये, कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंटरप्रेन्योरशिप से होता गया ऐसे माइंडसेट से, क्योंकि उससे आप जॉब भी लोगों को देते हैं, जॉब क्रिएट करते हैं, अपने लिए तो हो ही रहे हैं, अपने लिए तो आप जॉब सेल्फ एम्प्लॉयड तो हो ही रहे हैं, लेकिन साथ साथ दूसरे लोगों के लिए। वेल्थ क्रिएशन, यस, आज ये युवा पीढ़ी ध्यान से सुन ले, जि-, जितने भी एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, अगर आपने देखे भी हैं entrepreneur mindset की हम बात कर रहे हैं, यस, वेल्थ क्रिएटर्स, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वेल्थ क्रिएटर्स, मनी सिर्फ मनी नहीं आ रहा, वेल्थ क्रिएट कर रहे हैं आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अच्छा, अब एक शीट मैं आपके सामने लाया हूँ, जो शीट आपने खुद इसको सॉल्व करनी है, इसके पॉइंट्स नीचे दे रखे हैं, लेकिन ये जो लिखा हुआ है not true, hardly true, often true, always true, तो इससे पता लग जाएगा कि आप ENTREPRENEURIAL इंटेंशंस आप में कितनी अधिक हैं। जितनी अधिक हैं ज़्यादा, तो आप डेफिनेटली एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ बढ़ सकते हैं। इसमें नॉट ट्रू का मतलब है वन, इसमें वन स्कोर है, ये स्कोरिंग शीट है। हार्डली ट्रू का टू स्कोर्स हैं, ऑफन ट्रू का थ्री स्कोर्स हैं एंड ऑलवेज ट्रू का फोर, फोर स्कोर है, जो मैक्सिमम स्कोर है। तो आपने इस अपने पॉइंट्स को खुद देखना है, खुद देखना है और इसका आंसर, यानी मैंने कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं कि इसका स्कोर अगर आपका इतना आता है तो किस तरह से आपकी इंटेंशंस एंटरप्रेन्योर मैच करती हैं और आप आराम से बन सकते हैं। इसका असली अर्थ यही है कि आप बन सकते हैं। तो इसको देखते हैं, यहाँ पर मैंने क्लियरली लिख दिया है कि आपका जो स्कोर अगर पैंतीस से चालीस आ जाता है तो आप एबिलिटीज़ पे अपनी विश्वास कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। इसका मतलब डिफ़िकल्ट टास्क भी आप कोप कर सकते हैं, एडवर्सिटी कोई भी हो, परेशानियाँ हैं तो भी कर सकते हैं, और आप परसिवरेंस के द्वारा परसिस्ट हैं अपने गोल्स को पहुँचने के लिए। 25 से 34 अगर आपका स्कोर आता है तो आप मॉडरेट बिलीवर हैं अपने ऊपर के पॉइंट्स जो मैंने मेंशन करते हैं, अपनी एबिलिटीज़, आप अपने cope with adversities etcetera etcetera. 15 to 24 low belief है आपके पास, लेकिन चांस है ग्रो करने का। आपको अब मेंटर की सख्त आवश्यकता है। वैसे तो मेंटोरशिप, मेंटर आपकी 35 से 40 में भी आप ले सकते हैं, मेंटर को किसी की गाइडेंस ले सकते हैं, लेकिन 15 से 24 वालों को तो लेनी ही पड़ेगी। आपकी 10 से 14 का अगर स्कोर है तो इंटेंशंस आपकी बहुत बहुत पुअर हैं। तो ENTREPRENEURIAL journey मेरे ख्याल से आज भारत देश को एक बहुत ही बड़े एक मुकाम पे पहुंचा सकती है। जी हाँ, बहुत बड़े मुकाम पे इस पूरे ग्लोबल पे, और युवावस्था ये युवा पीढ़ी कर सकती है। मैं चाहता हूँ वैसे इस वीडियो के माध्यम से उनको संदेश भी देना चाहता हूँ, आगे बढ़िए, आगे बढ़िए और भारत को उस ऊंचाइयों को छूने का मौका अवसर दीजिए। आप ही हैं जो कर सकते हैं। और वेट किसकी कर रहे हैं मुझे नहीं पता, वेट किसकी कर रहे हैं। अगर आपने इंटेंशंस आपकी स्ट्रॉन्ग करेंगे तो गो हेड विद दैट ना। आजकल मैंने ये भी बता दिया इनिशियल वीडियो में, अपॉर्चुनिटीज़ की कोई कमी नहीं है। लास्ट में एक पॉइंट कहना चाहूँगा, think positive, think big and think outside the box. इसी के साथ मैं इस वीडियो का अंत करता हूँ और ऐसी शुभकामनाओं के साथ कि आज की हमारी युवा पीढ़ी इस बात को समझेगी और बढ़ेगी। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। आपको शुभकामनाएं आपके अच्छे भविष्य के लिए।